हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी topic friction a necessary evil from your class 8 science book from the chapter number 12। So let us start this topic. तो friction, friction हमने पहले भी डिस्कस किया। friction मतलब दो चीज़ें, दो सरफेसेस जब आपस में कांटेक्ट में आते हैं तो उनके बीच में कुछ रगड़ होती है, तो वो उसको कहते हैं friction. ठीक है, तो ये हमेशा ये कॉन्टैक्ट फोर्स होती है friction. और और necessary evil, नेसेसरी मतलब ज़रूरी और evil मतलब जो चीज़ ख़राब हो, बुरी हो। ठीक है, friction बुरी तो है, जैसे हमने देखा कि friction क्या है कि चीज़ों को आगे बढ़ने नहीं देती है, टायर के वियर एंड टीयर के लिए ज़िम्मेदार होती है, बहुत जो है इससे लॉस ही होता है। ठीक है, friction की वजह से लॉस ही होता है, हमें ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है। लेकिन एक तरफ तो हम इसको बुरा कह रहे हैं, लेकिन एक तरफ हम कह रहे हैं necessary evil, मतलब बुरा तो है लेकिन ज़रूरी भी है, मतलब इसके बिना हमारा काम भी नहीं चलने वाला है, ऐसी बात है। तो ऐसा क्यों है कि friction के बिना हमारा काम नहीं चल सकता है या आ, हमें और मुसीबतें, मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है अगर friction ना हो तो? तो क्या रीज़न है इसके पीछे? तो हम इसी चीज़ को इस टॉपिक में अच्छे से डिस्कस करेंगे कि friction एक तरफ तो हम कह रहे हैं नुकसानदायक है, लेकिन एक तरफ हम कह रहे हैं कि ये नेसेसरी भी है, ये ज़रूरी भी है। ठीक है, so recall now some of your experiences. ठीक है, आप अपने कुछ कुछ अनुभव याद करिए। ठीक है, is it easier to hold a कुल्हड़, अर्थन पॉट और अ ग्लास टम्बलर? तो आप अपने एक्सपीरियंस याद करिए कि जो कुल्हड़, जो मिट्टी का बना हुआ कुल्हड़ होता है जिसमें चाय मिलती है, वो आपके हाथ में जैसे आप ऐसे पकड़ते हैं तो उसको पकड़ना ज़्यादा ईजी होता है एज़ कंपेयर टू कि एक जो ग्लास होती है, कांच की ग्लास जो होती है, उसको पकड़ना इजी रहता है। आप ज़्यादा कॉन्शियस किस में रहते हैं? जब आपके हाथ में कांच का ग्लास रहता है तो आपको थोड़ा डर लगता है कहीं हाथ से स्लिप ना कर जाए, कहीं फिसल ना जाए। लेकिन कुल्हड़ को लेते हुए आ, कभी आपने ये नोटिस किया है कि आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस नहीं रहते? Maybe is less costly than <laughs> of your जो ग्लास है उससे जो थोड़ा सस्ता होता है कुल्हड़, लेकिन ये वजह नहीं है। आप क्यों कॉन्शियस होते हैं ग्लास? क्योंकि जो ग्लास का सरफेस होता है वो काफ़ी स्मूथ होता है। ठीक है, वहीं कुल्हड़ का सरफेस देखें तो वो काफ़ी रफ होता है। तो जब आप अपने हाथ में ग्लास को होल्ड करते हैं तो that is because of, because of its smooth surface आपको हमेशा थोड़ा सा कॉन्शियस रहते हो कि ये कहीं स्लिप ना कर जाए। लेकिन कुल्हड़ का रफ सरफेस होता है तो वो स्लिप करने के चांसेस बहुत ही लेस रहते हैं। ठीक है, तो ये एक एक्सपीरियंस आपने ज़रूर से किया होगा। Suppose the outer surface of the tumbler is greasy or has a thin layer of cooking oil on it. Would be, uh, would it become easier or more difficult to hold it? Just think, would it be possible to hold the glass at all if there is no friction? So आप ये इमेजिन कीजिए जो कुल्हड़ है उसके ऊपर जो है अगर हम ग्रीस लगा दें, थोड़ा ऑयल लगा दें तो वो भी स्लिपरी हो जाएगा, उसका सरफेस भी स्लिपरी हो जाएगा, तो उसको भी हाथ में होल्ड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, तो आप जो है would it be possible to hold the glass at all if there is no friction? अगर friction नहीं होगा तो ग्लास को होल्ड करना क्या पॉसिबल है? No, it is not possible, it is impossible, क्योंकि हमारा हाथ भी थोड़ा रफ रहता है तो एक थोड़ा बहुत ग्रिप बन जाती है, लेकिन अगर हमारे हाथ में ग्रीस लगा हो, हमारे हाथ में तेल लगा हो और उससे हम फिर कांच की ग्लास को उठाएँ तो तो फिर वो बिल्कुल ही हाथ से फिसलने वाली है, कोई उसका सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि दोनों ही सरफेसेस के ऊपर जो friction था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। ग्लास तो पहले ही स्मूथ थी, आपने हाथ में तेल भी लगा लिया तो आपका हाथ भी स्मूथ हो गया, स्लिपरी हो गया, तो फिर तो friction नहीं है, तो फिर ग्लास को आप होल्ड ही नहीं कर सकते हैं। तो देखा यहाँ पे friction का बिल्कुल ही रोल आता है प्ले में, इसीलिए friction को नेसेसरी evil कहा जा रहा है कि ये ज़रूरी भी है, अगर ऐसा नहीं हो तो बहुत सारी चीज़ों को हम होल्ड भी ना कर पाएँ। Recall also how difficult it is to move on a wet muddy track or wet marble floor. Can you imagine being able to walk at all if there were no friction? तो आप ये भी कभी आपके एक्सपीरियंस आपने किया होगा कि जैसे फर्श है उस पर पानी गिरा हुआ है, ठीक है, तो आपको उस पर चलने में दिक्कत होती है क्योंकि आपको डर लगता है कि कहीं आप स्लिप ना कर जाएं, ठीक है। और या कोई बहुत चिकनी सरफेस होती है, जैसे कोई कोई टाइल्स होती हैं वो बहुत स्लिपरी होते हैं, बाथरूम टाइल्स भी कई बार बहुत स्लिपरी होती है। आपने कई बार इंसिडेंट्स सुने होंगे कि लोग बाथरूम में गिर गए because of the wet wet surface of the bathroom tiles. तो क्योंकि पहले ही टाइल्स चिकनी होती हैं, स्मूथ होती हैं और उसके ऊपर वाटर आ जाता है तो और वो स्लिपरी हो जाती हैं। तो ये एक रीज़न होता है स्लिप करने का, क्योंकि वहाँ पे friction ख़त्म हो गया होता है। तो यानी कि हमें कदम बढ़ाने के लिए, हमें आगे बढ़ने के लिए, जैसे हमारा पैर एक जगह ग्रिप करेगा तभी तो हम दूसरा कदम आगे बढ़ा पाएंगे, अगर वो ग्रिपिंग नहीं होगी तो हम सीधे स्लिप कर जाएंगे, ठीक है। तो यही एक वजह है बाथरूम में मैक्सिमम लोगों के स्लिप करने के, इसीलिए हमें बाथरूम में बहुत अच्छी वाली स्लिपर्स पहन के जानी चाहिए ताकि हमारा ग्रिप जो है वो बना रहे, हम स्लिप ना करें, ठीक है। और वेट सरफेसेस पे भी हमने ये चीज़ कई बार नोटिस की होगी। और केले के छिलके, वो तो आपको इंसिडेंस याद ही होगा, हमने इससे पहले की वीडियो में डिस्कस किया था कि वहाँ भी केला जो है वो स्मूथ कर देता है सरफेस को, इसलिए जब हमारा पैर उसके ऊपर पड़ता है तो वो friction ना होने की वजह से हम वहाँ पे स्लिप कर जाते हैं। You could not write with pen or pencil if there were no friction. ये तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम कॉपी पे लिखते हैं तो हम जब पेन चलाते हैं तो हम वहाँ पे होल्ड करके आगे बढ़ते हैं, अगर वहाँ friction ना हो तो हम नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। जैसे हम बोर्ड पे भी लिखते हैं, ठीक है, जो स्कूल में आपको टीचर पढ़ाती हैं बोर्ड पे चौक से लिखती हैं, तो चौक और बोर्ड के बीच में कुछ friction होता है, इसी वजह से चौक वहाँ पे कुछ रह जाती है, तो जैसे जैसे रहती है तो वो अक्षर बन जाते हैं, ठीक है। तो अगर किसी बॉल पॉइंट पेन की जो बॉल है वो बहुत स्मूथ होती है तो आपको हाथ में लेते ही वो बहुत ग्लाइड करती है, यानी उसमें कम friction होता है, वो काफ़ी स्मूथ बनी रहती है। और किसी पेन की निब जो है वो बहुत रफ चलती है, उसे धीरे धीरे लिखते हैं तो वो धीरे धीरे चलती है। तो ये भी एक रीज़न है कि कुछ पेन को लेते ही आपको लगता है बहुत ज़्यादा तेज़ी से लिख रही है, ठीक है, राइटिंग स्पीड आपकी काफ़ी बढ़ जाती है उससे। तो उसमें लेस friction होता है, उसकी बॉल की निब जो है वो काफ़ी स्मूथ डिज़ाइन की गई रहती है, ठीक है। So when your teacher is writing with chalk on the blackboard, its rough surface rubs off some chalk particles which stick to it. तो इसी वजह से जो है टीचर आपकी बोर्ड पे लिखने के लिए लिखना उसका पॉसिबल हो पाता है, क्योंकि वहाँ friction की वजह से जो है चौक रह जाती है, तभी आपको अक्षर दिखते हैं। तो देखा, इसलिए friction कितनी काम की चीज़ है। आपका चलना, आपका बैठना, आपका उठना, आपका पढ़ना, ये सारा कुछ friction के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो एक तरफ तो हमने कहा ख़राब है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी भी है। यहाँ पे आप फोटो में देख सकते हैं figure 12.7, a nail is fix in the wall due to friction. तो friction की वजह से ही हम कील को दीवार में जो है वो गाड़ पाते हैं, फिक्स कर पाते हैं, क्योंकि अगर friction नहीं होगा तो नेल जो है दीवार से स्लिप करके गिर जाएगी, बार बार बाहर आ जाएगी, ठीक है। अगर friction होगा, दोनों जो सरफेसेस आपस में कांटेक्ट बनाएंगे, तभी जो है हम जो है वो कील को जो है वहाँ पे फिक्स कर पाएंगे, नहीं तो हम नहीं कर पाएंगे। तो friction is very necessary for our day to day activities. Could it happen if there were no friction between the chalk and the board? अगर चौक और बोर्ड के बीच में कोई friction नहीं होता तो क्या हम पॉसिबली वहाँ पे लिख पाते? अगर friction नहीं होता तो जो चौक है और बोर्ड है वो आपस में स्टिक नहीं करती, तो जो भी अक्षर लिखते हैं वो हमें दिखाई नहीं देते, ठीक है। तो क्योंकि friction नहीं होता तो चौक के पार्टिकल्स उस पर स्टिक नहीं करते और स्टिक नहीं करते तो जो अक्षर लिखा रहता है वो हमें दिखाई नहीं देता, इसलिए चौक इतनी रफ रहती है। If an object started moving, it would never stop if there were no friction. और friction का ये भी है कि जैसे एक मैंने बॉल ऐसे फेंकी, अगर धरती के ऊपर कोई friction नहीं होता तो वो बॉल एक बार मैंने मूव कर दी तो वो हमेशा के लिए मूव ही करती रह जाती है, वो कभी रुकती ही नहीं। आपने एक बार साइकिल स्टार्ट कर दी चलाना तो साइकिल रुकी नहीं रही है, क्योंकि अब तो ज़मीन में कोई friction ही नहीं है तो साइकिल रुकेगी ही नहीं। तो ये भी एक friction की जो यूटिलिटी है, एक प्लेस है friction का कि अगर friction नहीं होता तो कोई भी चीज़ मूविंग ऑब्जेक्ट कभी रुकता ही नहीं। Be no friction between the tires of the automobiles and the road, they could not be uh, started or stopped or turned to change the direction of the motion. अगर टायर और जो आपकी रोड है उसके बीच में जो है friction फोर्स नहीं होता तो ना तो हम उसको चलना शुरू कर पाते, क्योंकि स्टार्ट करने के लिए भी आपको एक, जैसे टायर गोल घूमता है, ठीक है, गोल गोल घूमता है ना, तो फिर जब वो रोल करना शुरू करता है तो रोलिंग स्टार्ट करने के लिए भी आपको एक फोर्स की ज़रूरत होती है, ठीक है। अगर वो एक जगह से रुकेगा नहीं तब तक दूसरा कदम कैसे बढ़ेगा। जैसे मैं अपना पैर बढ़ा रही हूँ एक पैर स्टिक करूँगी तभी तो दूसरा पैर मैं बढ़ा पाऊँगी। तो ये जब पैर स्टिक ही नहीं हो रहा तो दूसरा पैर आगे कैसे बढ़ेगा? तो वैसे ही कोई गाड़ी अगर चलना शुरू करना है तो पहले उसको एक जगह स्टिक करना पड़ेगा, तभी उसका टायर आगे घूम पाएगा। तो अगर friction ही नहीं होती, ठीक है, स्किड करने लगती गाड़ी, तो friction नहीं होगी तो फिर गाड़ी ना चलना शुरू करेगी, और अगर बाय the way चल भी दी तो वो कभी रुकेगी ही नहीं, ठीक है। और उसका डायरेक्शन भी नहीं चेंज होगा, क्योंकि डायरेक्शन चेंज करने के लिए friction की वजह से जो रोड का सरफेस है और जो टायर उसके बीच में ग्रिप बनती है तभी डायरेक्शन बदलती है। जैसे डायरेक्शन चेंज करना होता है तो हल्का सा ब्रेक लगा के फिर डायरेक्शन करते हैं ना चेंज, तभी, नहीं तो फिर वो डायरेक्शन नहीं चेंज होगी और गाड़ी स्किड कर जाती है, पलट भी सकती है। तो इस वजह से देखा आपने कितना friction का इंपॉर्टेंट रोल है। You could not fix a nail on the wall और tie a knot without friction no building can be constructed. यानी कि friction के बिना आप कील भी नहीं ठोक सकते दीवार में, जैसे हमने पहले डिस्कस किया। या आप गांठ बांधते हैं, टाई बांधते हैं, तो गांठ जैसे बांधते हैं आपस में ऐसे करके, तो जब गांठ ऐसे friction नहीं होगी वो स्लिप करके खुल जाएगा, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि जो नायलॉन की रस्सी होती है काफ़ी स्लिपरी होती है, तो उसमें नॉट बांधना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि आप ऐसे बांधते हो, ऐसे खींचते हो तो वो जो स्लिपरी है सरफेस आपस में स्लिप करके गांठ फिर से खुल जाती है। और कपड़े, जो कपड़ा है काफ़ी जो रफ कपड़ा है उस पर जब आप गांठ बांधते हो तो वो गांठ नहीं खुलती, वो नॉट नहीं खुलती, क्योंकि उनके बीच में काफ़ी friction फोर्स रहता है। तो यानी नॉट बांधने के लिए, गांठ बांधने के लिए भी friction फोर्स का होना बहुत ज़रूरी है। Without friction no building could be constructed. तो friction के बिना कोई बिल्डिंग भी नहीं बन सकती है, क्योंकि friction नहीं होगा तो जो आपस में ब्रिक्स हैं वो आपस में एक दूसरे से स्टिक कैसे करेंगे, कैसे चिपकेंगे, वो तो फिसल जाएँगे, तो दीवार खड़ी नहीं हो पाएगी। तो friction देखिए कितना ज़रूरी है। फाइन, हमने डिस्कस किया कि इतनी सारी जो चीज़ें हैं उसमें फ़ायदेमंद है friction, लेकिन friction जो है नुकसानदायक भी है। बहुत सारी जगहों पे हमें friction से बहुत नुकसान भी होता है, ठीक है। On the other hand friction is an evil, ठीक है, नुकसानदायक। It wears out the materials whether they are screw, ball bearing और सोल ऑफ शूज़। तो friction की वजह से जैसे दो चीज़ें आपस में ऐसे ऐसे रगड़ खाती हैं, friction करती हैं, तो उससे जो चीज़ों का वेयर एंड टीयर होता है, मतलब वो टूटती फूटती और आ, मतलब पुरानी हो जाती हैं। जैसे आप यहाँ पे एग्जांपल में देख सकते हैं, शू है, जब आप शूज़ पहन के चलते हैं तो रोड और आपके पैर के बीच में जो friction होता है, शूज़ के जो सोल है उसके बीच में जो friction होता है, उसकी वजह से जूतों के जो सोल्स रहते हैं वो घिस जाते हैं, तो जूते आप कहते हैं पुराने हो गए हैं, ठीक है, तो वो घिस सकते हैं, ठीक है। और बॉल बियरिंग्स, जैसे कि जो मशीनरी है, जैसे पंखा है उसमें बॉल बियरिंग्स लगे रहते हैं, स्क्रूज लगे रहते हैं, तो इसकी वजह से उनमें काफ़ी वेयर एंड टीयर होता है, ठीक है, ये जो है वो टूटने लगते हैं, ठीक है, पुराने होने लगते हैं। You must have seen worn out Steps of foot over bridge at railway station. जब आप रेलवे स्टेशन चढ़ते हैं तो आप सीढ़ियाँ जो चढ़ते हैं फुट ओवर ब्रिज, उस पर आप देखते हैं कि सीढ़ियाँ जो है वो टूट गई हैं, कहीं कहीं से निकल गई हैं। तो लोगों, बहुत सारे लोग उस सीढ़ी को यूज़ करते हैं, फुट ओवर ब्रिज की सीढ़ियों को। तो वो क्यों होती है, वो क्यों टूट जाती है? क्योंकि बहुत सारे लोग चढ़ते रहते हैं, उतरते रहते हैं, तो बार बार चढ़ने उतरने से वहाँ की सीढ़ियाँ जल्दी घिस जाती हैं, ठीक है, टूट फूट जाती हैं। Friction can also produce heat. अब friction जो है वो हीट को भी प्रोड्यूस कर सकता है, क्योंकि जब दो चीज़ें आपस में रगड़ खाती हैं तो उससे हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ठीक है। Vigorous rubbing your palms together for a few minutes, how do you feel? आप जो विगरसली रब करिए अपने हाथ को ऐसे ऐसे, ठीक है, विगरसली मतलब बहुत तेज़ी से, ठीक है, अपने पाम्स को, तो आपने क्या महसूस किया? आपको थोड़ी गर्माहट महसूस हुई ना? सर्दियों के दिनों में आप अपने हाथों को गर्म करने के लिए ऐसा से करते हैं, तो यानी ये friction हुआ दोनों हाथों के बीच में, तो friction की वजह से हीट एनर्जी का प्रोडक्शन भी होता है, ठीक है। How do you feel when you strike a match stick against the rough surface is catches fire? तो जब आप माचिस जलाते हैं तो वो भी वहाँ पे भी friction फोर्स वर्क में आता है, ठीक है, तो वहाँ पे भी friction होता है और माचिस जल जाती है, ठीक है। तो ये भी आप देख सकते हैं कि friction का ये भी एक यूज़ है, अगर friction नहीं होता तो माचिस कैसे जलती, ठीक है। You might have observe that the jar of a mixer becomes hot when it run. तो आपने कभी ऑब्जर्वेशन लिया होगा कि जैसे हम अपने घरों में मिक्सी ग्राइंडर जलाते हैं, तो मिक्सी जब जलाते हैं तो क्या करते हैं कि थोड़ी देर बाद हम उसको छूते हैं, टच करते हैं, तो देखते हैं कि वो जार गर्म हो गया होता है। क्यों? क्योंकि काफ़ी स्पीड से वो घूमता है, ठीक है। तो वहाँ पे भी friction फोर्स काम करता है, तो वो मशीन गर्म हो जाती है, जार गर्म हो जाता है due to friction. For a few minutes. You can cite various other examples in which friction produces heat. In fact, when, when a machine is operated, heat generated causes much wastage of energy. तो जब मशीनें, बड़ी-बड़ी मशीनें इंडस्ट्रीज़ में ऑपरेट होती हैं तो उनके बीच में भी friction होता है और उससे काफ़ी हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है, जो कि एक वेस्टेज ऑफ एनर्जी है, ठीक है। क्योंकि वो जो है बहुत सारी जो अच्छी अमाउंट ऑफ एनर्जी हम सप्लाई करते हैं कि वो मशीन चले, और तो मशीन के चलने से काफ़ी हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो उसको हम कहते हैं वेस्टेज ऑफ एनर्जी हो रही है, ठीक है। तो we shall discuss the way of minimising friction in the following section. तो कुछ तरीके हैं, जैसे बहुत सारे फ़ायदे हमने गिनाए डे टू डे एक्टिविटीज़ में friction के, तो friction के ये कुछ लॉस भी हैं। तो friction को कैसे इंडस्ट्रीज़ में कम किया जाता है ताकि हम अधिक से अधिक फ़ायदा ले सकें, इसके बारे में हम अब पढ़ेंगे कि increasing and reducing the friction. Friction को जहाँ पे हमें friction की ज़्यादा ज़रूरत है हम वहाँ पे friction को बढ़ा दें, और जहाँ पे हमें friction की ज़रूरत नहीं है, जहाँ पे हमें friction से नुकसान हो रहा है, वहाँ पे हम friction को कम कर दें। तो इसके भी बहुत सारे तरीके हैं जिसको कि हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपको कुछ समझ में नहीं आया then you can write in the comment box, I will surely reply. Thank you.